और इस वक्त बड़ी खबर यूपी के hapur से, जहां पर borewell में गिरे बच्चे का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। करीब 40 फुट गहरे बोर, borewell में गिरा है ये बच्चा और मौके पर पहुंची एनडीआरएफ की टीम बच्चे के रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है। तो यूपी के hapur से इस वक्त की बड़ी खबर, मौके पर एनडीआरएफ की टीम पहुंची हुई है। borewell में बच्चा गिरा हुआ है, बच्चे को बचाने की कोशिशें लगातार जारी है। बच्चे के रेस्क्यू ऑपरेशन में एनडीआरएफ की टीम जुटी हुई है। करीब 40 फुट गहरा borewell जिसमें ये मासूम गिर गया है, मौके पर पहुंची एनडीआरएफ की टीम और बच्चे के रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है। यूपी का hapur है ये, आप तस्वीरें देख सकते हैं। ये borewell जिसमें एक मासूम गिर गया है और इसे बचाने के लिए पूरी यहाँ पर कोशिश करती हुई एनडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची एनडीआरएफ की टीम और जल्द से जल्द बच्चे को निकालने की कोशिश की जा रही है। 40 फुट गहरा borewell है ये। और एक और बड़ी खबर आ रही है, ये बच्चा निकल चुका है सुरक्षित। तो करीब 40 फुट गहरे borewell से बच्चा सुरक्षित बाहर आ गया है। एक और बड़ी खबर आपको बता दें, राहत की खबर, इस मासूम को सुरक्षित borewell से बाहर निकाल लिया गया है। 40 फुट गहरा borewell था ये, जिसमें से एनडीआरएफ की टीम लगातार मशक्कत करती रही और मासूम को बाहर निकाल लिया गया है। तो hapur की तस्वीर आप देख रहे हैं, जहां पर एक मासूम borewell में गिर गया था। 40 फुट गहरा borewell जिसमें लगातार एनडीआरएफ की टीम जुटी हुई थी इस बच्चे को निकालने के लिए और अब राहत की बात यह है कि बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। तो बड़ी खबर इस वक्त hapur से आपको बता रहे हैं, जहां पर एक बच्चा borewell में गिर गया था, लेकिन अब इस बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। ये बड़ी खबर hapur से, borewell में गिरे बच्चे को बाहर निकाला गया है। 40 फुट गहरा ये borewell जिसमें मासूम गिर गया था, लेकिन अब उसे सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। तो एनडीआरएफ की तरफ से ये प्रशंसनीय काम किया गया। और ये तस्वीरें, ये सीधी तस्वीरें आ रही है hapur से, उत्तर प्रदेश के hapur की सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर ये मासूम गिर गया था। 40 फुट गहरे borewell में एनडीआरएफ ने सुरक्षित बाहर निकाल लिया है। न्यूज स्टेट की एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख रहे हैं।
No, okay. Uh, look.
अंदर जो गई है टीम, जो मेडिकल की टीम है, वो तैयार है कि जैसे ही बच्चा स्टेशन पर रखा जाए उसको तुरंत फौरन एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल लेकर जाया जाए।
तो न्यूज स्टेट की एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देख रहे हैं।
तो प्राथमिकता फिलहाल यही है कि जैसे ही बच्चा बाहर निकलेगा और जो स्ट्रेचर है उस पर रखकर बच्चे को ले जाया जाएगा। डीएम खुद वहां पर मौजूद है, मेधा रूपम डीएम को आप देख सकते हैं, वो ब-, वो पुलिस कर्मियों को ये कमांड कर रही है कि रास्ता बनाया जाए, जैसे ही बच्चा स्ट्रेचर पर रख, रखा जाएगा तो फौरन उसको वहां से ले जाया जाए। तस्वीरें आप देख सकते हैं, बच्चा निकाल लिया गया है। जो ऑपरेशन चल रहा था, ऑपरेशन जिंदगी वो एक तरह से सफल हुआ है। लगातार कवरेज न्यूज स्टेट दिखा रहा था, एक्सक्लूसिव कवरेज, और आप देख भी सकते हैं ऑपरेशन जिंदगी सफल हो चुका है, बच्चा सही सलामत बाहर निकला है। ये अपडेट यहाँ पर फिलहाल दिया जा रहा है और अब बच्चे को किसी भी क्षण किसी भी पल स्ट्रेचर पर रखकर बाहर ले जाया जाएगा। ये सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं। डॉक्टर्स के अंदर चहलकदमी, डीएम सीधे तौर पर बाहर आ गई हैं, डीएम भी इस बात को बताती हुई नजर आ रही हैं और ऊपर से भी आप देख सकते हैं किस तरह से अब यहाँ पर चहलकदमी बढ़ गई है, क्योंकि चेहरे पर मुस्कुराहट डीएम के भी देखी गई है। डीएम भी काफी खुश नजर आ रही है कि बच्चे को सही सलामत निकाल लिया गया है। तो अब कुछ ही देर बाद बच्चे को स्ट्रेचर पर रखा जाएगा और उसके बाद यहाँ से सीधा हॉस्पिटल लेकर ले जाया जाएगा। लेकिन अभी बच्चे को अंदर ही, बच्चा अंदर मौजूद है, उसको देखते हैं कितनी देर में यहाँ पर लाएंगे। डॉक्टर्स की टीम जो है वो पूरी तरह से एक्टिव कर दी गई है और जो स्ट्रेचर है वो यहाँ पर मौजूद है और देखते हैं कितना समय अभी यहाँ पर लगेगा, क्योंकि डीएम खुद वहां पर मौजूद है। मैं चाहूंगा वीजे से तस्वीरें एक बार फिर दिखाएं, डॉक्टर्स की टीम को दिखाएं किस तरह से एक्टिव है डॉक्टर्स की टीम और डीएम खुद आप देखिए किस तरह से डॉक्टर्स को कमांड करती हुई यहां पर नजर आ रही हैं। मेधा रूपम डीएम जो है खुद यहां पर कमांड कर रही हैं, एक एक बात को लेकर किस तरह से यहाँ पर चीजें बताई जा रही हैं। तो ये देख सकते हैं आप, एडीएम सामने मौजूद हैं फिलहाल। एडीएम की तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, एडीएम जो मैम सामने है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से जो चीज़ें हैं उसको मैनेज करने में लगी हैं और लोगों को बताने में लगी हुई हैं। यानी कि कह सकते हैं कि ऑपरेशन ज़िंदगी सक्सेसफुल हो चुका है। बस कुछ ही देर में आप देखिए रस्सी का इस्तेमाल किया जा रहा है। ऊपर से देखिए बच्चे को ऊपर निकालने के लिए जो रस्सी ऊपर भेजी जा रही है, ये रस्सी ऊपर भेजी गई है, इसी रस्सी से बच्चे को बाहर निकाला गया है। ये जानकारी फिलहाल यहाँ पर दी गई है। आप देखते हैं कि किस तरह से कितनी देर बाद बच्चे को बाहर लाया जाएगा। हालांकि ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी नहीं किया गया है, लेकिन ये कहा गया है कि बच्चे को सकुशल बाहर निकाल लिया गया है। एक डॉक्टर की टीम जो है वो अंदर पहुंची है और इंतज़ार हो रहा है कि ये जो borewell बना हुआ है, जो एक कमरा बना हुआ है, इससे बच्चे को बाहर निकालें और उसके बाद स्ट्रेचर पर रखकर बच्चे को सीधा हॉस्पिटल यहां से ले जाया जाएगा। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, एडीएम खुद यहां मौजूद हैं मौके पर। एडीएम मैम ये आप देख सकते हैं सामने एडीएम आ चुकी हैं। एडीएम से कोशिश करेंगे बात करने की, ये बताएं कि क्या बच्चा बाहर निकल गया है और कितनी देर बाद बच्चे को यहाँ से ले जाया जाएगा। तो आप तस्वीरें देख सकते हैं, वो डॉक्टर से बात कर रही हैं, कमांड कर रही हैं, बता रही हैं, पुलिसकर्मियों से बातचीत करती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। और ये सब देखिए एनडीआरएफ की भी तस्वीरें आप देख सकते हैं यहाँ से, जो अब छोटा सा एक गेट यहाँ पर आप देख रहे हैं, जहाँ पहले कभी गेट हुआ करता था, जो अब पूरी तरह से टूट चुका है क्योंकि खंडर का रूप ये ले चुका है। जो borewell जहाँ बनाया गया था वहाँ अभी भी अंदर जो एनडीआरएफ के कर्मचारी हैं, डीएम हैं, एसपी हैं, उसी कमरे के अंदर मौजूद हैं और पल पल की अपडेट वहां से वो लखनऊ तक पहुंचा रहे हैं, प्रशासन तक, शासन तक पहुंचाई जा रही है। और सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं। और कुछ ही देर में जो बच्चा है उसको यहाँ पर लाया जाएगा, बाहर निकाल कर लाया जाएगा और सकुशल बच्चे को निकाल लिया गया है। फिलहाल ये जानकारी दी जा रही है। एक तरह से देखा जाए ऑपरेशन जिंदगी सफल होता हुआ यहाँ पर नजर आया और बच्चे का दीदार करने के लिए सभी लोग, जो तमाम लोग टकटकी लगाए छतों पर खड़े हैं, वो यहाँ पर फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। हम भी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि बच्चे को जल्द से जल्द बाहर यहाँ पर लाया जाए ताकि बच्चे की जो हालत है उसको देख पाएं, क्योंकि जो बच्चा है वो मुखबाधित है, बोल नहीं सकता है, सुन नहीं सकता है। जो व्यथा उस पर बीती है इस दौरान इतने घंटे जो borewell में वो रहा है वो किसी को बता भी नहीं सकता है और सुन भी नहीं सकता है। तो ऐसे में इंतजार की जो घड़ियां हैं, जो कुछ घड़ियां बची हैं, बेसब्री से सभी लोग उसी का इंतजार कर रहे हैं कि जल्द से जल्द बच्चा बाहर आए। और वो तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। जो इंतजार है, हालांकि इंतजार बेहद कम रह चुका है, लेकिन इंतजार की जो कम घड़ियां हैं इनको काटना भी बेहद मुश्किल हो रहा है, क्योंकि बच्चा जैसे ही बाहर आएगा किस हालत में है, क्या स्थिति उसकी है, फिलहाल ये देखना होगा। और जो पुलिस अलर्ट, पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है, सीधे तौर पर पुलिस को अलर्ट यहाँ पर कर दिया गया है और अब बस बच्चे को बाहर लाने की जो प्रक्रिया है वो होना बाकी है। एनडीआरएफ की टीम, ये बताया जा रहा है कि बच्चे को बाहर निकाल चुकी है और अब बाहर आने का इंतजार है। इस borewell का जो कमरा है इससे बाहर निकालने की जो तैयारी है वो यहाँ पर की जा रही है। तो तस्वीरें कुछ ही देर बाद सामने आएगी जब बच्चा बाहर आएगा और बच्चे के बाहर आने के बाद का जो नज़ारा होगा वो अपने आप में बेहद सुखद पल होंगे, सभी को एक खुशी देने वाले पल होंगे। सभी जो लोग यहाँ पर बच्चा जब से गिरा था प्रार्थनाएं कर रहे थे, दुआएं कर रहे थे, उनकी दुआएं सफल होती हुई यहाँ पर दिखाई देंगी जब बच्चा सकुशल बाहर आकर यहाँ पर सभी की नज़रों के सामने होगा। और अभी भी जो तमाम लोग हैं वो टकटकी लगाए इधर ही देख रहे हैं, छतों से खड़े होकर ये नज़ारा देख रहे हैं, ये मंजर देख रहे हैं कि साढ़े तीन चार घंटे से एक बच्चा, मासूम साढ़े चार साल का बच्चा जो इस borewell में गिरा हुआ था, लापरवाही की वजह से जिंदगी और मौत से जो जूझ रहा था, जो कुछ कह नहीं सकता था, जो कुछ सुन नहीं सकता था, अब उसको बाहर निकाल लिया गया है। तो बाहर कितनी देर में उसको लाकर स्ट्रेचर पर रखा जाएगा ये अभी देखना होगा। हालांकि अभी भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट यहाँ पर नहीं दिया गया है और देखना होगा कितनी देर में जो बच्चा है वो बाहर आता है। जी
बिल्कुल, और ये तस्वीर आप देख रहे हैं। अब देखना होगा किस तरह से इस बच्चे को अब जब हॉस्पिटल ले जाया जाएगा। फिलहाल borewell में गिरे बच्चे को बाहर निकाला गया है और अब एम्बुलेंस में ले जाया जाएगा। एडीएम भी मौके पर मौजूद है।
चाहे पाँच मिनट हो या दस मिनट का समय लगे, दस मिनट मैक्सिमम या पंद्रह मिनट, इतनी देर में मुझे लगता है कि मावयान को बाहर लेकर जो टीम है, जो डॉक्टर्स की टीम अंदर गई है, क्योंकि अभी डॉक्टर मावयान को अंदर ट्रीटमेंट शायद अंदर दे रहे हैं और उसके बाद यहाँ स्ट्रेचर पर लाकर उसको हॉस्पिटल ले जाया जाएगा। लेकिन इतना कंफर्म है कि मावयान सकुशल है और उसको बाहर निकाल लिया गया है। समय कितना और लगने वाला है वहाँ सभी की नज़रों के सामने लाने में, ये अभी देखना होगा, क्योंकि कोई भी ऑफिसर कुछ भी अभी ये बताने के लिए तैयार नहीं कि कितनी देर में मावयान को यहाँ इस कमरे से बाहर लेकर आएंगे, क्योंकि अंदर अधिकारी मौजूद हैं, एसपी अंदर मौजूद हैं, डीएम अंदर मौजूद हैं, एडीएम अंदर मौजूद हैं, एनडीआरएफ के अधिकारी अंदर मौजूद हैं। लेकिन इतना है कि कमरे के अंदर अब मावयान जो है वो सकुशल बाहर आ चुका है। टीम यहाँ पर आप देखेंगे जो पुलिस कर्मचारी हैं वो यहाँ पर उनको बढ़ा दिया गया है, क्योंकि जैसे ही मावयान को स्ट्रेचर पर रखा जाएगा और ये गली पूरी तरह से क्लियर कर दी जाएगी और यहाँ से जो स्ट्रेचर है उसको सीधा, जो स्ट्रेचर वहाँ रखा हुआ है उसको सीधे यहाँ से लेकर जाया जाएगा, क्योंकि गली पतली है, आगे एम्बुलेंस नहीं आ सकती है, तो वहां तक एम्बुलेंस तक स्ट्रेचर पर ही मावयान को लेकर जाया जाएगा। ये पूरी व्यवस्था यहां पर की गई है, लोगों को वहां रोक दिया गया है क्योंकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन दे दी गई है कि मावयान सुरक्षित है, वो बाहर आ चुका है, सकुशल है मावयान। तो ऐसे में जो लोग प्रार्थनाएं कर रहे थे, लोग दुआएं कर रहे थे, उनका क्या कहना?